Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. देखो, हाल ही में श्रीलंका की सरकार ने लिया है एक बहुत बड़ा स्टेप। पॉसिबिलिटी है कि पिछले 30-40 साल में या फिर इवन श्रीलंका के पिछले 100 साल में ये सबसे बड़ा स्टेप हो, एक्चुअली सबसे बड़ी गलती हो श्रीलंका की। पॉसिबिलिटी है कि इस कदम की वजह से श्रीलंका इन द फ्यूचर एक कंप्लीट चाइनीज कॉलोनी बन सकता है। श्रीलंका ने हाल ही में पास कर दिया है Chinese port city bill with amendments. इस बिल को लेकर श्रीलंका की जो ऑपोजिशन पार्टीज हैं इन्होंने बहुत विरोध किया, कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया कि गुलाम बन जाएंगे। लिटरली इन्होंने यहाँ पर वार्निंग दी, कई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स ने, आ, कई बड़े जो यहाँ पे लीडर्स हैं श्रीलंका में, ये शब्द इन्होंने यहाँ पर यूज़ किया, the country will become servile to foreigners. अब चाइनीज़ तो डायरेक्टली कह नहीं सकते, मगर ये कह दिया कि गुलामी की तरफ चला जाएगा देश। एक बार आपने अगर ये जो बिल है पास कर लिया, काफ़ी लंबे समय तक इस पर डिबेट हो रहा था कि क्या ये बिल पास होगा या नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट जो है श्रीलंका का वो भी यहाँ पर बीच में आया, मगर इन दी एंड जो यहाँ पर अभी रूलिंग पार्टी है इसने ये जो बिल है पास करवा दिया। और अब कहा जा रहा है कि चाइना के लिए दरवाजे खोल दिए गए हैं, ये एक चाइनीज़ प्रोविंस बना सकते हैं श्रीलंका में। देखो चाइना में आपको पता होगा स्टेट्स नहीं होती, हमारे यहाँ कहते हैं ना, हमारे यहाँ राज्य होते हैं, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, हरियाणा राज्य होते हैं। चाइना में ये प्रोविंसेस बना के चलते हैं। तो श्रीलंका ने यहाँ पर क्या किया, ये बिल पास करके अमेंडमेंट्स के साथ चाइना को इतनी पावर दे दी है कि, कि ये श्रीलंका की धरती पर एक काफ़ी बड़े एरिया में श्रीलंका के लॉ से दूर रहकर, जी हाँ, श्रीलंका के संविधान और जो इनके बहुत इंपॉर्टेंट लॉज हैं इससे हटकर एक कंप्लीट आप कह सकते हैं कॉलोनी बना सकते हैं विद इन श्रीलंका। ये बिल डिक्लेयर करता है कि 269 हेक्टेयर ऑफ लैंड जो Colombo Port के बिल्कुल आपको पीछे मिलेगा, अभी आपको सब मैप पे दिखाऊंगा प्रॉपरली, वहां पे श्रीलंका बनाएगा अपना पहला special economic zone for services oriented industries. अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, स्पेशल इकोनॉमिक जोन ये दुनिया का ऑलमोस्ट हर बड़ा देश, अब तो इवन जो छोटे देश है ये यहाँ पर बनाते हैं। इसका मेन यहाँ पर रोल ये होता है कि कंट्री में एक स्पेशल जोन बना देते हैं जहाँ पर टैक्स कम हो, जहाँ पर रूल्स थोड़े से रिलैक्स्ड हो, लेबर को लेकर, फैक्ट्रीज की कंस्ट्रक्शन को लेकर, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट को लेकर स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाए जाते हैं कि एक एरिया में अगर रैपिड इकोनॉमिक बूस्ट देना है, आ, सरकार मानती है कि अभी जो एग्जिस्टिंग लॉज हैं ये अलाउ नहीं करेंगे, अब कानून ऑल टुगेदर चेंज करेंगे तो उसमें बहुत टाइम लग जाएगा, तो ये यहाँ पे बना देंगे एक छोटा सा जोन बिजनेस करने के लिए। और ये जो प्रैक्टिस है एक्चुअली बताया जाता है कि चाइना की सक्सेस का मेन रीज़न है। चाइना ने एशिया में सबसे पहले मास स्केल पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन इतने सारे बनाए अपने देश में कि अमेरिकन इन्वेस्टर्स, जापानीज इन्वेस्टर्स ने खूब निवेश किया। तो श्रीलंका भी देखो कहने को एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना रहा है, मगर ये बहुत आगे चले गए हैं। इन्होंने यहाँ पे ऐसे प्रावधान रख दिए हैं। देखो सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे इन्होंने यहाँ पर यही कह दी है कि कोई भी फॉरेन रजिस्टर्ड करेंसी बड़े स्केल पर यूज़ हो सकती है इस Colombo Port City में। और श्रीलंका में जो एनालिस्ट हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, वो यहाँ पर कह रहे हैं कि युआन के ओपन यूज़ का यहाँ पे दरवाज़ा खोल दिया गया है। युआन जो करेंसी है चाइना की, ये ऑलरेडी बहुत ही बड़ी मात्रा में श्रीलंका में सर्कुलेशन में है, हम्बनटोटा के आसपास, इवन Colombo Port के आसपास। अब जो ये Colombo Port City बनाएंगे, स्पेशल इकोनॉमिक जोन का जो एरिया बनाएंगे, वहाँ पे बात की जा रही है कि जो भी ट्रेड होगा, जो भी यहाँ पर आ, लोग यहाँ पे करेंसी इस्तेमाल करेंगे, जो भी यहाँ से इन्वेस्टमेंट होगी इन श्रीलंका, ये होने वाली है इन युआन। तो श्रीलंका की जो खुद की अभी करेंसी है रुपी, बताया जा रहा है कि इसका यूज़ ओवरऑल मैसिव इन्वेस्टमेंट्स में श्रीलंका में काफ़ी हद तक कम होने वाला है। और इससे एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि श्रीलंका के जो अमीर लोग हैं ना, वो हो सकता है कि बड़े स्केल पर रुपी बेचकर यहाँ पे युआन खरीदना स्टार्ट कर दे इस स्पेशल इकोनॉमिक जोन में। फिर इस सब के अलावा देखो बात ये भी चल रही है कि इस स्पेशल इकोनॉमिक जोन में एक अलग पासपोर्ट बनेगा। श्रीलंका का जो पासपोर्ट है वो यहाँ पर काम नहीं करेगा, एक स्पेशल पोर्ट सिटी का पासपोर्ट बनेगा जहाँ पे मैंड्रिन लिखी होगी, कंप्लीट वहाँ पे चाइनीज़ लोगो होंगे। चाइना का जो मतलब ऑफिशियल पासपोर्ट है आ, वो इसको यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे, मगर it will be a very unique passport. इस पर हो सकता है कि ट्विटर पे आपने कुछ फ़ोटोज़ देखी हो, वो फ़ोटोज़ फेक है, क्योंकि अभी के लिए ये पासपोर्ट बना भी नहीं है। ये हो सकता है कि इस टाइप की जो फ़ोटोज़ है आपने फेसबुक पे या फिर और जगह खूब देखी हो, ये फ़ोटो फेक है, एडिटेड है। देखो बिल्कुल इस टाइप का पासपोर्ट बनेगा, मगर ये जो अभी फ़ोटो सर्कुलेशन में है दिस इज़ फेक. ये एक्चुअली जो पासपोर्ट है ये हांगकांग का जो ऑफिशियल पासपोर्ट है, किसी ने भी अगर हांगकांग का पासपोर्ट देखा हो तो बता देगा कि ये हांगकांग का पासपोर्ट है, किसी ने फ़ोटोशॉप से यहाँ पर चेंजेस करके ये Colombo Port City यहाँ पे डाल दिया है। तो थोड़ा फेक न्यूज़ से बचिए, बाकी रियलिटी बिल्कुल ये है, चाइना अपनी करेंसी, एक खुद का नया पासपोर्ट, और ये भी बात चल रही है कि चाइनीज़ नागरिकों को भी, जो चाइनीज़ नेशनल्स हैं जो चाइना में इस वक्त रह रहे हैं, प्राइमरली बिजनेसमैन, इन्वेस्टर्स, उनको भी बहुत ही बड़े स्केल पर बुला रहा है और सबको ये कहेंगे कि आइए श्रीलंका के पोर्ट सिटी में रहिए। और चाइना की देखिए आबादी बहुत बड़ी है, यहाँ पे आराम से ये हज़ारों लाखों लोग भर देंगे। और ये हो सकता है कि एक बीज हो श्रीलंका की कॉलोनाइजेशन का। देखो जो चाइनीज़ बिजनेसमैन हैं उनके पास बहुत सारा पैसा है, वो लोग रूथलेस हैं। श्रीलंका के जो पॉलिटिशियंस हैं इनकी जो लॉन्ग साइडेड व्यू है इनके यहाँ बिल्कुल नहीं है। ये लोग अभी के लिए जी रहे हैं सिर्फ एक दो साल के लिए कि अभी जो हम पे कर्ज है हावी ना हो जाए, हम डिफ़ॉल्टर ना बन जाए इंटरनेशनली, इस डर से ये बस चाइना की इन्वेस्टमेंट एक्सेप्ट करते जा रहे हैं। और अब तो देखिए प्रॉपर कॉलोनाइजेशन स्टार्ट हो चुकी है। अगर आप इतिहास में पढ़ोगे कि ब्रिटिशर्स ने किस तरीके से इंडिया को कॉलोनाइज़ किया था, तो याद रखिएगा कॉलोनाइजेशन एक दिन में नहीं हुई थी, कई साल लग गए थे। इनिशियली बिजनेस कर कर के उन्होंने अपना जो ओवरऑल इन्फ्लुएंस है ये फैलाया, फिर आपस में लोगों के मतभेद खड़े किए, फिर बहुत बड़ा लैंड कैप्चर कर लिया, फिर एक दो वॉर्स लड़ी जिसमें ब्रिटिश सोल्जर्स का कोई ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा रोल भी था, कच्ची पक्की सी वॉर्स थी और एक ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं मजाक सा ही हो गया हमारे साथ और पूरा इंडिया कॉलोनी बन गया ब्रिटिश एम्पायर की। श्रीलंका ऑलमोस्ट आज के समय उसी राह पे चल रहा है and it is very dangerous for this country. तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि श्रीलंका के पॉलिटिशियंस जो इस वक्त पावर में नहीं हैं, जो ऑपोजिशन में हैं, वो इस प्रोजेक्ट को लेकर क्यों कह रही है कि गुलामी गुलामी हो जाएगी हमारे देश में, एक सेपरेट कंट्री बना रहे हो with in our own country. जो ये पोर्ट सिटी है, this will be a separate state within our own country. देखो ऑपोजिशन हमारे देश में भी है, यूएस में भी है। आप समझ सकते हैं कि जब ऑपोजिशन पार्टीज ऐसे शब्दों का यूज़ करना स्टार्ट कर दे तो जेन्युइनली यहाँ पे इशू बहुत बड़ा है। नाउ जो ये पोर्ट सिटी है कैसे बनेगी ये मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख पाओगे ये है बहुत ही फेमस Colombo Port. यहाँ पे बिल्कुल अगर आपको याद हो जापान और भारत भी कोशिश कर रहे हैं कि एक जो टर्मिनल है यहाँ पर ये हमको भी मिल जाए। श्रीलंका ने हाल ही में इंडिया जापान का जो प्रपोजल था ये कर दिया था रिजेक्ट, बहुत ही गलत तरीके से एमओयू साइन करने के बाद। अब यहाँ पे पता लग रहा है कि रियल रीज़न क्या है। रियल रीज़न यहाँ पर यह है कि बिल्कुल पोर्ट के पीछे चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट से ये यहाँ पर बनाएंगे ये पोर्ट सिटी और ये इनके स्पेशल इकोनॉमिक जोन का पार्ट होगा। नाउ चाइना देखो इसको अपने प्रोपेगेंडा से, अपने मीडिया आउटलेट से ये कह रहा है कि ये तो श्रीलंका के लिए टर्निंग पॉइंट है प्रॉस्पेरिटी का, कि एक बार ये पोर्ट सिटी बिल पास हो गया जो अब हो चुका है, और जब ये सिटी बिल्ड हो गई, अब यहाँ पे आप देख पाओगे अंडर कंस्ट्रक्शन है ये इनकी पोर्ट सिटी, एक बार जब ये बन गई फिर तो बनेगा ये एशिया का फाइनेंशियल हब। ऑलमोस्ट सेम सपने, सेम लैंग्वेज इन्होंने यूज़ करी थी हम्बनटोटा के लिए कि हम्बनटोटा पोर्ट एक बार अगर बन गया, श्रीलंका ने हमसे उधार लेके ये पोर्ट बना लिया, उसके बाद तो श्रीलंका यहाँ पे बिलियंस का रेवेन्यू कमाएगा, it will change Sri Lanka forever. Same भाषा अपने प्रोपेगेंडा से यहाँ पर ये लोग यूज़ कर रहे हैं। और आई मीन मुझे टू बी ऑनेस्ट पता नहीं है कि ये फाइनेंशियली सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा, क्योंकि आप अगर खुद सोच कर देखो, बहुत ही बेसिक लॉजिक अपनाओ कि एक पेंडेमिक से दुनिया गुजर रही है, पेंडेमिक ख़त्म होने के सीधा बाद आप दुनिया के सामने कहते हो कि ये हमारा बहुत बड़ा, ये हमारी एक सिटी है और यहाँ पे आप भी यहाँ पे निवेश कर सकते हैं, इसको एक्सपैंड करते हैं, चलिए आप भी हमको रेवेन्यू दीजिए, हम हम यहाँ पे कोलंबो को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाएंगे। इसके होने के चांसेस काफ़ी कम है। बट आई मीन मैं कोई यहाँ पर फाइनेंशियल प्लानर नहीं हूँ, मैंने कोई सिटी को ज़िंदगी में कहीं प्लान नहीं किया, मगर मैं बहुत ही बेसिक लॉजिक यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ कि पहली बात तो टाइमिंग इसकी बहुत ज़्यादा ख़राब है, दूसरी बात श्रीलंका का track record in the past काफ़ी ख़राब रह चुका है। फिर उसके अलावा श्रीलंका देखो ऐसा नहीं है कि बहुत स्टेबल कंट्री है, यहाँ पे इन द पास्ट आतंकवादी हमले हो चुके हैं, एक सिविल वॉर भी हो चुकी है एलटीटी को लेकर। तो आई मीन श्रीलंका कोई मालदीव्स या फिर सिंगापुर नहीं है, इनकी इमेज थोड़ी सी डिफरेंट है। तो इस टाइप का जो ये काम कर रहे हैं ये किसी जुए से कम है नहीं।
चलने को चल भी सकता है, मगर पॉसिबिलिटी काफ़ी कम दिख रही है मुझे यहाँ पर। सो, यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो खतरा मेन क्या है इंडिया को? इंडिया को ये डेवलपमेंट कैसे देखनी चाहिए? क्या यहाँ पे चाइना कोई मिलिट्री बेस बना देगा, सोल्जर्स डिप्लॉय करेगा? नहीं, यहाँ पर मिलिट्री आर्मी सबका कोई रोल नहीं है। यहाँ पर सिंपली जो <laughs> वाओ, I mean Google map पे भी अपडेट हो गया ये, वाओ अमेजिंग। मैं कसम से, मैं कई महीनों पहले, मुझे याद है मैंने लास्ट टाइम देखा था, यहाँ पे बिल्कुल समुद्र था और यहाँ पे अब ये रैपिड डेवलपमेंट करते हैं चाइनीज़, फास्ट, एब्सोल्युटली फास्ट। खैर मेन यहाँ पे देखो कोई सोल्जर्स का खतरा नहीं है, कोई मिलिट्री एक्शन का खतरा नहीं है यहाँ पे। बस मेन खतरा श्रीलंका के लोगों को है कि यहाँ से, इस सिटी से स्टार्ट हो सकती है श्रीलंका की कॉलोनाइजेशन और ये बन सकता है पहला Chinese governed province of Sri Lanka आने वाले कुछ सालों में। ये बिल्कुल इसकी एक पॉसिबिलिटी है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूँ कि आप अगर किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी, एसएससी, बैंक, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, क्लिक करो एग्जाम पे, फॉर एग्जांपल इस केस में यूपीएससी सीएसई पर गेट Subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। जो प्लस कोर्स है ट्वेल्व मंथ का, ये आपको पड़ेगा फोर थाउजेंड वन ट्वेंटी फाइव का, मगर ऑब्वियस सी बात है पर मंथ इतना भी पे करने की आवश्यकता नहीं है। यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और घर बैठे कहीं भी आप प्रिपेयर कर सकते हैं for UPSC prelims mains for just three thousand seven hundred and thirteen rupees per month. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.